नमस्कार दोस्तों, I am Som SomDahiya. Once again I am here with a new and interesting video. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही कमाल की और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। दोस्तों आज के दिन english हमारी डेली लाइफ में इस तरह से घुस गई है जैसे आटे के अंदर नमक। दोस्तों यदि आपको रोटी बनानी है तो आटे में नमक डालना ही पड़ेगा। वैसे ही आपको यदि डेली लाइफ है तो उसके अंदर english तो आपको बोलनी पड़ेगी और english आप बोलते भी जाते हो। तो दोस्तों आज ऐसे 5 वर्ड्स मैं लेकर के आया हूं, यानी कि 5 ऐसी स्पेलिंग्स हैं जो आप डेली लाइफ में बोलते तो आए हो, लेकिन इसमें से 90% लोगों को उनकी spelling नहीं पता है या उनकी spelling गलत है। यदि आप भी चाहते हो अपनी नॉलेज चेक करना तो ये मैं कहता हूं ये पांचों स्पेलिंग्स आप अपनी नोटबुक में एक बार लिख के देखना और फिर बताना कि क्या, आ, आपको पांचों स्पेलिंग्स आती थी या फिर पांच में से कितनी सही हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों कोई ना कोई आपका भाई बहन या आप भी कभी इस क्लास में पढ़े होगे तो जब भी आपसे पूछा गया होगा या आप किसी से पूछते हो कि आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो तो कितने इजीली कह देते ना कि ट्वेल्थ क्लास में। तो क्या आपने कभी सोचा है कि ट्वेल्थ की spelling क्या होती है? तो ट्वेल्थ की spelling है T W E L F T H, twelfth. F यहां पे साइलेंट रहता है। 95% लोगों को इसकी spelling का पता नहीं था। तो ये थी बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही कमाल की जानकारी। तो चलिए दूसरी, अ, इंफॉर्मेशन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों आर्मी के अंदर एक रैंक होता है कर्नल। सभी बोलते हैं ना मेरा भाई कर्नल है, मेरा दोस्त कर्नल लगा हुआ है। तो कर्नल को आप english में यदि, अ, स्पेल आउट करो तो spelling कैसे बनेगी? क्या C O U R N A L बनाओगे या फिर के से स्टार्ट करोगे? नहीं मेरे दोस्तों, इसकी spelling रहेगी C O L O N E L, colonel. दोस्तों आर्मी में के अंदर एक और रैंक होता है जिसे हम लेफ्टिनेंट कहते हैं। तो लेफ्टिनेंट, लेफ्टिनेंट की भी spelling कैसे बनाओगे आप? L E F T I N E N T बनाओगे? नहीं, L I E U T E N A N T. दोस्तों एस पी, डी एस पी इस तरह के रैंक तो आप सुनते ही रहते हो। तो क्या आपने सोचा है कि एस पी की फुल फॉर्म क्या है? Superintendent of police. तो कई बार हम सुपरिटेंडेंट को सुपरिटेंडेंट बोल देते हैं, सुपरिटेंडेंट है, सुपरिटेंडेंट है, सुपरिटेंडेंट नहीं है, ये सुपरिंटेंडेंट है। तो क्या आपने सोचा कि सुपरिंटेंडेंट की spelling क्या होनी चाहिए? S U P E R I N T E N D E N T, superintendent. दोस्तों कई बार आप अखबार में पढ़ते हो, न्यूज़ में सुनते हो कि वहाँ पे सुनामी आ गई, सुनामी आने से, अ, इतने घर तबाह हो गए, इतना नुकसान हो गया। तो क्या आपने सोचा कि सुनामी की spelling क्या होनी चाहिए? तो सुनामी की क्या spelling लिखोगे आप? S U N A M I या S double O N A M I?
नहीं मेरे दोस्त, इसकी spelling बहुत ही अलग होती है, बहुत ही डिफरेंट होती है। यहाँ पे टी से शुरू होती है, जो कि हम सोच भी नहीं सकते। T S U N A M I, T tsunami. T tsunami का मीनिंग वही रहता है, लेकिन यहाँ पे टी हमारा साइलेंट होता है, तो ये बोलने में सुनामी आती है और लिखने में टी सुनामी आती है। तो दोस्तों थी ना पांचों की पांचों कमाल की जानकारी और कमाल की इंफॉर्मेशन आपके लिए। यदि आपने पांचों spellings अपनी कॉपी में लिख के देखी हैं तो आप पांचों spellings को मैच करके और मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपकी कितनी spelling सही रही। और यदि आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी और अच्छी लगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। यदि आप हमें हमसे फेसबुक पे जुड़ना चाहते हैं तो फेसबुक पे भी The rural fight के नाम से हमारा फेसबुक पेज है, वहाँ पे हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन और वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहती है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक be happy, keep smiling, take care, thank you.